प्रती स्वासियों के लिए मौसम से चूड़ी एक बड़ी अपडेट सामने आ रही है जिसमें 36 गड़ के कई जीलों में आज से आने वाले कई दिनों के लिए रेड ओरेंज और येलो अलर्ट जारी दरसल दक्षिनी और मध्य 36 गड़ में लगातार बारिस हो रही है जहां भारी बारिस के इलाकों में लोगों के लिए आफ़त बन गई है वही नदी नाले उफान पर है और नदी किनारे बसे गाउं में बार का पानी घुज गया है जिससे बसतर दुर्ग राइपूर और बिल भा नाला से पानी छोड़ना पड़ा है भारी बरसा से जन जीवन अस्तेवस्त होके हैं इधर मौसवी भाग ने अगले 24 घंटों के लिए रेड औरेंज और येलो अलर्ट जारी किये गए हैं वहीं मौसम वैग्यानी एचपी चंद्रा के मूताबिक बता दे कि एक अवदा अगले 24 घंटों में अवदाप के रूप में बने रहने की संभावना हैं जिससे मांसुन दुनिकांव गंगा नगर रोहतक बाड़ा सीधी अंभिका पूर अवदाप दाप का केंद्र और उसके बाद दक्षिन पूर्व की और उतर पूर्व बंगाल के खारी के उपर भारी वर्सा होने की संभावना हैं वहीं आने वाले 24 घंटों के अंदर प्रदेश में अनेक इस्तानों पर हलकी सी मध्यावर्सा होने अत्वा गरत चमक के साथ छीटे परने की भी शंभावना जाहिर की हुई है इनके अलावा मौसवी भाग ने भारी बारिस का अलर्ट ज और उसे लगते जीलों के लिए औरेंज अलर्ट जारी किया गया है और इन्हीं सभी जीलों में भारी बारिस के साथ बिजली गिनने की संभावना जताए गई हैं बाकि और जीलों में येलों अलर्ट वाले जीलों के नाम भी हम आपको इसी वीडियो में बताएंगे इसके पहले यदि आप हमारे चैनल पर नएव हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को अन जरूर कीजिएगा तो रैगार जांजगी चापा महा समुन बलादा बजार रैपूर सुक्मा और उससे लगते जीलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है इससे पहले दक्षि में 32 घंटों का रेड अलर्ट जारी किया गया था उसके बाद दूर्गवार रैपूर संभाग में औरेज अलर्ट जारी किया गया है